Hello everyone, welcome to stay update presented by J K Rakhan. तो फ्रेंड्स लेटेस्ट UPDATE एसएससी की तरफ से आ रहा है। SSC JE 2019 का जो फ्रेंड्स आपका पेपर वन एग्जामिनेशन कंडक्ट हुआ था, जो कि फ्रेंड्स आपका अक्टूबर 2020 के एंडिंग में कंडक्ट हुआ था डिफरेंट डिफरेंट स्टेट्स के अंडर। तो फाइनली फ्रेंड्स यहाँ पे जो आपकी ऑफिशियल टेंटेटिव आंसर की है वो यहाँ पे एसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पे डिक्लेयर हो चुकी है। जिन कैंडिडेट्स ने भी इसका एग्जामिनेशन दिया था वो अब यहाँ पे चेक कर सकते हैं कि जो उन्होंने अपने आंसर्स मार्क किए थे अपने एग्जामिनेशन में जब वो देने के लिए गए थे, तो वो यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं आपने क्या आंसर दिया था और उसका सही आंसर क्या है। वो आप यहाँ पे सारे जो आपके 200 क्वेश्चन रहेंगे, 100 आपके टेक्निकल के और 100 आप नॉन टेक्निकल के, तो वो आप यहाँ पे फ्रेंड्स कंप्लीटली चेक कर सकते हो। और रिजल्ट आने से पहले आप यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग को इंक्लूड करके अपने ओवरऑल मार्क्स को कैलकुलेट कर सकते हो कि आपके प्रेडिक्टिव जो आपके मार्क्स हैं वो आपके कितने आएंगे, वो आप यहाँ पे एस्टिमेट लगा सकते हो। तो इस वीडियो में फ्रेंड्स हम कंप्लीट डिस्कस करेंगे कि कैसे आप अपने मोबाइल में इसको चेक कर सकते हो और चेक करने के बाद आप उसको अपने मोबाइल में as a PDF file friends download भी कर सकते हो, क्योंकि इसका लिमिटेड टाइम रहेगा, थोड़े टाइम तक ही इसका लिंक एक्टिवेट रहेगा, आप इसको चेक कर सकते हो। उसके बाद लिंक डीएक्टिवेट हो जाएगा। अगर आपने इसका प्रिंट आउट लिया होगा तो आप इसको कभी भी चेक कर सकते हो जो आपने अपने क्वेश्चन के आंसर्स दिए थे और कौन कौन से क्वेश्चन आए थे वो भी आप यहाँ पे चेक कर सकते हो। और साथ में फ्रेंड्स अगर आपको लगता हो कि उस क्वेश्चन का जो आपने आंसर दिया है वो आपका बिल्कुल सही है, लेकिन वहां पे जो ऑफिशियल इन टेंटेटिव आंसर की में जो वहां पे क्वेश्चन का आंसर दिया हुआ है वो गलत है आपके अकॉर्डिंग, तो अगर आप उसमें चैलेंज करना चाहते हैं, क्लेम करना चाहते हैं, तो उसके लिए आप कैसे करेंगे, उसके लिए चार्जेस क्या रहेंगे, वो हम कंप्लीट इस वीडियो में अच्छे तरीके से friends step by step discuss करेंगे। तो सबसे पहले फ्रेंड्स आप यहाँ पे ऑफिशियल वेबसाइट पे देख सकते हैं, इसका नोटिस आपको यहाँ से डायरेक्टली मिल जाएगा। तो नोटिस में आप यहाँ पे पढ़ भी सकते हैं कि इसका जो आपका लिंक है फ्रेंड्स वो आपका थोड़े देर तक ही एक्टिवेट रहेगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2020 तक, और इसी टाइम पीरियड के अंडर आप अगर आपको कोई चैलेंज भी करना है किसी आंसर के अगेंस्ट, किसी क्वेश्चन के अगेंस्ट, तो आप यहाँ पे इसी टाइम पीरियड के अंडर ही करोगे, इससे बियॉन्ड फिर आपका वो कंसिडर नहीं किया जाएगा। और यहाँ पे इन्होंने फोर्थ पॉइंट के अंडर डायरेक्टली दिया है कि जब ये टाइम पीरियड खत्म हो जाएगा उसके बाद आप चेक नहीं कर पाओगे, इसलिए आप उसका पहले ही जो प्रिंट आउट है अपने मोबाइल में ले लें। तो इसका लिंक आपको डायरेक्टली इसी नोटिस के लास्ट में मिल जाएगा। तो यहाँ पे मैं आपको डायरेक्टली ये लिंक ओपन करके ब्राउजर में हम ओपन करेंगे और डायरेक्टली जो ऑफिशियल वेबसाइट का आपका लिंक रहेगा जहां पे आपको अपनी आंसर की को चेक करना है, उसका लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डायरेक्टली फ्रेंड्स प्रोवाइड कर दूंगा। तो हम यहाँ पे डायरेक्टली लिंक ओपन कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं आप यहाँ पे लिंक ओपन हो चुका है। जैसे ही आप इस लिंक को ओपन करोगे यहाँ पे आपको सबसे पहले एग्जाम को सेलेक्ट करना है कि आपका SSC JE 2019 था। उसके बाद आप इसको यहाँ पे सबमिट करोगे।
सबमिट करने के बाद आपको यहाँ पे दोबारा से क्लिक करना है आंसर की को चेक करने के लिए और यहाँ पे क्लिक करने के बाद अब आपको यहाँ पे अपनी डिटेल्स को फिल करना है। आपका रोल नंबर और पासवर्ड। रोल नंबर आपके एडमिट कार्ड पे मेंशन होगा और पासवर्ड आपका रहेगा डेट ऑफ बर्थ, आपकी डेट, मंथ और ईयर, बिना स्पेस के, बिना कुछ करेक्टर के आपको यहाँ पे अपना पासवर्ड डालना है। अगर आपका सपोज डेट ऑफ बर्थ है 23 फरवरी तो आप वहाँ पे 2302 लिखोगे और उसके बाद जो भी आपका ईयर है, जैसे अगर 1998 है तो वहाँ पे 1998 लिखोगे। इस तरीके का आपका पासवर्ड रहेगा और रोल नंबर आपका डायरेक्टली फ्रेंड्स आपके एडमिट कार्ड पे दिया रहेगा। तो हम यहाँ पे एक कैंडिडेट की डिटेल्स फिलअप करेंगे और यहाँ पे करेंगे लॉगिन। तो जैसे ही आप यहाँ पे लॉगिन करते हो, यहाँ पे फ्रेंड्स आप देख सकते हैं आपकी यहाँ पे जो कंप्लीट क्वेश्चन पेपर है विद ऑफिशियल टेंटेटिव आंसर की, वो यहाँ पे ओपन होके आ जाएगा। और अगर आपने ऑब्जेक्शन रेस करनी है तो आप यहाँ पे क्लिक here करोगे, यहाँ पे आपको ऑप्शन दिख रहा है, सबसे पहली सेक्शन है ये ऑब्जेक्शन क्रिएट करने के लिए, तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे वो क्वेश्चन की आईडी सेलेक्ट करनी है जिस क्वेश्चन के अगेंस्ट आप चैलेंज करना चाहते हैं। जब आप क्वेश्चन सेलेक्ट कर लेते हो, आईडी आपकी वहाँ पे आ जाती है, क्वेश्चन आईडी यहाँ पे रहेगी। उसके बाद फ्रेंड्स आपको वहाँ पे हंड्रेड रुपीज़ पेमेंट भी करनी है इसकी ऑब्जेक्शन को रेज करने के लिए। जब आप हंड्रेड रुपीज़ पेमेंट दे देते हो उसके बाद ही आपकी ने जो चैलेंज आपने कर रखा है वो आपका कंसिडरेबल रहेगा। तो ये आपका क्राइटेरिया रहेगा ऑब्जेक्शन रेज करने का। आपने कैसे चेक करना है क्वेश्चन पेपर और आंसर, तो यहाँ पे सेकंड वाली सेक्शन में आप क्लिक करोगे तो आपका यहाँ पे ओपन होके आ जाएगा। उसके बाद आपको जनरेट करने के लिए क्लिक here यहाँ पे करना है। उसके बाद फ्रेंड्स आप देख सकते हैं यहाँ पे आपका क्वेश्चन पेपर जो है कंप्लीट ओपन होके यहाँ पे आ जाएगा। टोटल आपके 100 क्वेश्चन जो नॉन टेक्निकल के थे पहले नंबर, उसके बाद आपकी ब्रांच से रिलेटेड 100 क्वेश्चंस थे। टोटल आपका 200 क्वेश्चन थे और 200 मार्क्स का ही आपका पेपर था। तो आप यहाँ पे सारे जो आपके क्वेश्चन है एक से लेके 100 तक नॉन टेक के, उसके बाद एक से लेके 100 तक आपके टेक्निकल के, वो आप यहाँ पे चेक कर सकते हो। कैसे आपने चेक करना है एक क्वेश्चन के आ, मैं आपको थ्रू यहाँ पे समझा देता हूँ। तो क्वेश्चन नंबर वन आप यहाँ पे देख सकते हैं, इसका जो सही आंसर है ना उस पर यहाँ पे टिक लगी होगी, यानी कि ग्रीन टिक जिस पे लगी है वो इसका सही आंसर है टेंटेटिव ऑफिशियल आंसर की के अकॉर्डिंग। और जो आपने चूज किया है वो आपका राइट साइड यहाँ पे थर्ड में आप देख सकते हो चूजन ऑप्शन टू। तो यहाँ पे कैंडिडेट ने ऑप्शन भी टू ही सेलेक्ट किया है और इसका सही आंसर भी दो ही है, तो ये आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। तो ऐसे ही आपको चेक करने हैं। सपोज अगर आपका कोई ऐसा क्वेश्चन भी होता है जैसे क्वेश्चन नंबर सेकंड है, यहाँ पे इसका ऑफिशियल टेंटेटिव आंसर की के अकॉर्डिंग सही आंसर इसका सेकंड है, लेकिन कैंडिडेट ने ऑप्शन वन क्लिक किया हुआ है तो इनका ये गलत हो जाएगा। तो ऐसे ही आपको यहाँ पे कंप्लीट जो आपके जितने भी क्वेश्चन सही होंगे उनको आपने काउंट करना है। उसके बाद आपने काउंट करने के बाद जितने भी आपके आंसर सही होते हैं, जितने गलत होते हैं, नेगेटिव मार्किंग को इंक्लूड करके नेगेटिव मार्किंग आपकी यहाँ पे 0.25 रहेगी। अगर आपके चार क्वेश्चन कोई गलत हो जाते हैं, उसके बाद अगर आपका कोई एक सही क्वेश्चन सही होगा तो वो आपका डिटेक्ट हो जाएगा नेगेटिव मार्किंग की वजह से। तो नेगेटिव मार्किंग को इंक्लूड करके आप कैसे ओवरऑल मार्क्स को कैलकुलेट करोगे रिजल्ट आने से पहले, वो हम हमने पहले से वीडियो में डिस्कस कर रखा है। उस वीडियो का लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, आप वहां से अच्छे तरीके से अपने रॉ डाटा को डाल के एस्टिमेटेड डेटा वहां से निकाल सकते हैं। और अब आप इस कंप्लीट जो आपकी ये पीडीएफ फाइल रहेगी इसको आप प्रिंट आउट कैसे लेंगे, क्योंकि ये लिमिटेड टाइम पीरियड तक ही अवेलेबल रहेगी। तो जब आप ऊपर आओगे यहाँ पे आपको प्रिंट का राइट साइड पे प्रिंट का ऑप्शन मिलेगा। तो आप जैसे ही इस पर क्लिक करोगे, गूगल के क्रोम ब्राउजर से आप इसको प्रोसीड करोगे। जैसे ही आप इस प्रिंट के ऑप्शन पे क्लिक करते हो, आपके मोबाइल में जो है इसकी कंप्लीट पीडीएफ फाइल रेडी हो जाएगी। आपको यहाँ पे सेव एज पीडीएफ का ऑप्शन ऊपर वाली साइड यहाँ पे लेफ्ट साइड अपर कॉर्नर पे दिख जाएगा। तो यहाँ पे आपको सेव एज पीडीएफ करना है, थोड़ा सा यहाँ पे प्रीव्यू के लिए टाइम लगेगा। उसके बाद यहाँ पे सेव का ऑप्शन यहाँ पे आप देख सकते हैं, सेव का ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाएगा। सेव के ऑप्शन पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है और उसके बाद आपके मोबाइल के फाइल मैनेजर में डायरेक्टली आपकी जो पीडीएफ फाइल है फ्रेंड्स वो सेव हो जाएगी। कभी भी आप उसको चेक कर सकते हैं, देख सकते हैं आप यहाँ पे सेव करोगे तो आपके मोबाइल में डायरेक्टली इसकी पीडीएफ फाइल डाउनलोड हो जाएगी। तो फ्रेंड्स ये आपका कंप्लीट क्राइटेरिया रहेगा जो SSC JE 2019 की आपकी पेपर वन की ऑफिशियल टेंटेटिव आंसर की डिक्लेयर हुई है, उसको आपने कैसे डाउनलोड करना है, कैसे उसके अगेंस्ट आप ऑब्जेक्शन को रेज करोगे। और इसका रिजल्ट जो है फ्रेंड्स, जो आपका कट ऑफ रहेगा पेपर वन एग्जामिनेशन का, वो जैसे तो नेक्स्ट वीडियो में हम अच्छे तरीके से वो भी डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट जो स्टूडेंट्स इसमें क्वालिफाई हो जाते हैं उनको शॉर्टलिस्ट किया जाएगा पेपर टू के लिए, जो कि आपका डिस्क्रिप्टिव टाइप रहेगा, जिसमें आपको सिर्फ लिखना है, अपनी ब्रांच से रिलेटेड रहेगा, जो कि आपका 300 मार्क्स का रहेगा और दो घंटे के अंदर आपको वो पेपर कंप्लीट करना है। तो ये फ्रेंड्स आपका कंप्लीट क्राइटेरिया है। तो जैसे ही आपका रिजल्ट आता है तो नेक्स्ट वीडियो में हम वो भी अच्छे तरीके से डिस्कस करेंगे। तो अगर आपको फ्रेंड्स यहाँ पे चेक करते टाइम कोई भी प्रॉब्लम आती है, कोई क्वेरी होती है, तो आप डायरेक्टली कमेंट सेक्शन में पूछ भी सकते हो। Thank you friends.